पाकिस्तान न्यूजीलैंड के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी सीरीज़ में दोनों टीमों ने एक एक मैच जीत लिया है। इस सीरीज़ की शुरुआत 18 अप्रैल से हुई और आखिरी मैच जो होगा वो 27 अप्रैल को खेला जाएगा। 18 अप्रैल को पहला मैच रावलपिंडी में खेला गया। शुरुआती के तीन मुकाबले जो हैं वो रावलपिंडी स्टेडियम में खेले जाएंगे पाकिस्तान के, और आखिरी के दो मुकाबले यानी 25 अप्रैल का ये वाला मुकाबला जो शुरू होने वाला है और दूसरा मुकाबला जो 27 अप्रैल को होगा ये लाहौर में खेला जाएगा। बरसात के कारण पहला मुकाबला नहीं हो पाया, लेकिन अभी भी चार मुकाबले में से तीन मुकाबले कंप्लीट हुए, जिसमें से एक एक मुकाबले जीत के दोनों टीमें अपना स्थान बना चुकी हैं। अब देखना यह है कि अगर ये अगला मुकाबला कोई टीम जीतती है तो चांसेस हो जाते हैं कि ये सीरीज़ वो टीम विन कर जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त शिवम शर्मा और स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। हमें बहुत सारे कमेंट आ रहे थे लाइव स्ट्रीमिंग ब्रॉडकास्ट राइट्स को लेकर, हालांकि इस पे ऑलरेडी मैंने वीडियो पब्लिश कर रखी है, बट मुझे कमेंट में ये पूछा जा रहा था कि लैपटॉप पे कैसे देखें, कंप्यूटर में कैसे देखें, इंडिया से बाहर कैसे देखें, पाकिस्तान से कैसे देखें, अदर कंट्री से कैसे देखें, तो इस वीडियो को फिर से मुझे बनाना पड़ा। तो चलिए सारी अपडेट्स आपको दे, देते हैं और साथ में आपको बताते हैं कि आप लैपटॉप कंप्यूटर पर कैसे देख सकते हैं, मोबाइल में कैसे देख सकते हैं, जुगाड़ से कैसे देख सकते हैं, सब्सक्रिप्शन लेकर कहाँ देख सकते हैं। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पे आखिरी तक बने रहिएगा। अधूरी जानकारी खतरनाक होती है, पूरी जानकारी लेकर जाओगे तो दोबारा आपको वीडियो और कोई देखनी नहीं पड़ेगी। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि इस बार आप सबको पता ही है कि कप्तानी बाबर आजम कर रहे हैं और उनकी कप्तानी में टीम अच्छा भी कर रही है। पहले मुकाबले में हंड्रेड भी नहीं पार होने दिया न्यूजीलैंड का, और हंड्रेड हंड्रेड रन के अंदर ही जिस तरीके से उनके विकेट ध्वस्त कर दिए और मुकाबले को बहुत आसानी से जीत लिया। लेकिन बाद में न्यूजीलैंड टीम ने अच्छी वापसी की और उनके अच्छे अच्छे प्लेयर ना होते हुए भी उन्होंने ये मुकाबला दूसरा वाला जीता। पहला पाकिस्तान ने जीता था और दूसरा जो टी ट्वेंटी का मुकाबला था वो न्यूजीलैंड ने विन किया। और अब बात कर लेते हैं कि शेड्यूल तो आप सबको पता चल ही गया होगा शेड्यूल क्या है। शेड्यूल मैच का ये है कि पहला 18 अप्रैल को था, दूसरा 20 अप्रैल को, तीसरा 21 अप्रैल को हो चुके हैं तीन मुकाबले ये। अब बचे हुए हैं जो 25 अप्रैल को और 27 अप्रैल को, ये दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले कहाँ खेले जाएंगे, लाहौर में। और इसके लाइव टेलीकास्ट के राइट्स के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। टाइमिंग की बात करें तो ये भारत के समय अनुसार 8 बजे रात को आप देख सकते हैं और भारत में टेलीकास्ट राइट्स जो है वो किसके पास है उसके बाद बारे में जिक्र करने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं कि लाइव टेलीकास्ट राइट्स किसके पास है, जो सबसे मेन पॉइंट्स आता है। तो अगर आप इसे पाकिस्तान से देखना चाहते हैं तो वहाँ पे आप इसे ए स्पोर्ट्स पे वॉच कर सकते हैं। पाकिस्तान में ये ए स्पोर्ट्स पे लाइव आने वाला है। वही अगर आप इंडिया में देखना चाहते हैं तो लाइव टेलीकास्ट का जो राइट है और जो ब्रॉडकास्ट राइट है वो फैन कोड के पास है। इससे पहले न्यूजीलैंड की जो सीरीज़ हुई थी उसमें पाकिस्तान की टीम न्यूजीलैंड गई थी और न्यूजीलैंड वहां जाकर मैच हुआ था, जिसकी वजह से उसका लाइव टेलीकास्ट भारत में अमेजॉन प्राइम पे था। बट इस बार पाकिस्तान में मैचेस हो रहे हैं तो जो ब्रॉडकास्ट राइट्स है वो अपडेट हुआ है और इस बार आपको देखने के लिए एट्टी नाइन रुपीज़ का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा फैन कोड पे, उसके बाद आप पूरी सीरीज वॉच कर पाएंगे। अगर आपने अब तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो अब आपका सब्सक्रिप्शन लेने का कोई मतलब नहीं बनेगा, क्योंकि दो मैचेस ही बचे हुए हैं।
तो don't worry, मैं आपको बताऊंगा जुगाड़ से कैसे वॉच कर सकते हैं। तो आपको करना है एक छोटा सा काम, बहुत छोटा सा काम है। सबसे पहले तो आपको इस तरीके का कंटेंट अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को एक लाइक they ही डालो। साथ में अगर अब तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किया है खुद को तो ज्वाइन कर लो, बिल्कुल निःशुल्क है। वहाँ क्रिकेट की हर छोटी बड़ी अपडेट हम आपको देते रहते हैं, क्रिकेट के एनालिसिस वहाँ पर मिलते रहते हैं और वहाँ ज्वाइन रहोगे तो फ़ायदे में रहोगे। दूसरी चीज़, आपको अगर जुगाड़ से देखना है तो उसकी जुगाड़ से देखने के लिए भी अपडेट्स वगैरह वहाँ पे दे देते हैं मैच के टाइम पे, बस आपको ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करने के लिए एक छोटा सा काम करना है, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में भी पिन है, बस आपको क्लिक करना है और कमेंट सेक्शन में जाके आप देखिए कमेंट पिन होगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है और इंतजार करना है आने वाले मैचेस के। बाकी मैचेस जो हैं उनकी भी अपडेट वहाँ जुगाड़ वगैरह मिल जाता है, वो भी आप जुगाड़ से देख पाएंगे। अब आप फटाफट ये काम कर लीजिए कि डिस्क्रिप्शन में जाइए या कमेंट सेक्शन में जाइए, चैनल से ज्वाइन रहिए, वहाँ हमारी टीम हमेशा लाइव रहती है। अगर आपको कोई डाउट्स है, कोई कंफ्यूजन है तो वो भी आप पूछ सकते हो और आप किसी भी कोने से हो दुनिया के जुगाड़ से आप वॉच कर पाएंगे। जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।